असलाम अलेकूम कैसे आप सब लोग आज हम चिकन समोसा बनाने जा रहे हैं चिकन खीमा समोसा जिसके लिए मैंने 500-500 ग्राम चिकन खीमा लिया है 400 ग्राम मैं उसमें प्यास दालने वाली हूँ यह 12 हरी मिर्चे थे जिसे मैंने पेस्ट बना लिया है पीस दिया है 1 टेबल स्पून सॉल्ट आप आपके टेस्ट के हिसाब से आइड करें हल्दी 1 टी स्पून और जिंजर कार्लिक पिष 1 टी स्पून अब बहुत सारा हमें धन्या लगेगा मैंने वान फूद बंच ले लिया है यह राउंड चार टेबल स्पून धन्या है बारी काटले से और दो टेबल स्पून तेल क्योंकि ओए में कम दालूंगी क्योंकि हमें समोसे में फिल करना है समोसे पत्ती में से तो आइल जादा नहीं होना चाहिए प्राइए शुरू करते हैं तो सबसे पहले गरम करने रख दिया था मैंने उसमें ऑईल डाल दूंगी तो टेबल स्पून ऑईल प्यास डाल देए पाइनली चॉप स्टाज है बिल्कुल बारी चॉप स्टाग लेकाई फिर थोड़े सा नमल दाल प्यास को थरा चॉप सहने देए पर टालक्याजति नम्हर आपके आफ केजी चिकन और प्यास के साथ मैं अप्रॉक्सिम्ट ग्राम took में अपरोक्सिमिटली में थराए जी प्यास के साथ में है। enables समोसे तैयार हो जाएंगे मैं बायर की समोसा पट्टी यूज़ करने वाली हूँ स्वीट स्कीड पानी मेखें नुप संदेख़ें तरफ इसे एक फ्यव मोद मीखता सुप करेंगे अव चय शूप कर लिया था है अपने प्यास को अगरा प्यास कैट एदे नहीं हैv अगर effectivement चॉप में चॉप पर गौत करें हैं रही डर कि तो हैं आफ को आपकानी घ्र जाता है पानी ड्राय हो रहा है आप इस कलर के और यह देखे रहे हैं पिल्कुर उसको धीमी आज पर आप चला है प्यास रवल भी में करने है ब्राउन कलों में आना चाहिए खोड़ा बस थोड़ी ची गल जाया है कि प्यास का प्यास का चंक्स थी थोड़ा ख़़ा आपके समूसे के साथ है आना चाहिए खीमी के साथ है समय और दो सीमिने का पांगी आपका रवी तरवाजी तरवाजी के पाहते है अब हम इसको सारे मसाले दाल देंगे अबर अब रख लसने पेस्ट नमक बाद में आज करेंगे तो हम खीना दाल देंगे इसे अप्षी तरा चाप भूल ले और इसे जीवा भी आज करके किस्ट लोग जीडा दालते हैं तो मैं इसे कज़ अब मशाला बनता है तो इसमें आज में नहीं करने ला लिए रेल अट चरी आज कर दो कॉंहिए अ की अब अग्ष्जे से फिह अपर अगर टोबिण देखना अपर तंक भूली का कच्छय जो नहीं होनाओ है नियुजे होना करता हूं कि अपयो 5 मिनित हो गया हमारा मसाल अच्छे से बुन गया है अब हम इसमें चिकन खीमा अच्छे देंगे इसे अच्छे से मिक्स कर ले यह देखिए खीमा अच्छे से मिक्स हो गया चिकन का मेरा मीडियम साइस की मैंने समोसा पत्ती लिए मीडियम साइस की लिए है लाज साइस की तो इसमें आरांड 25 समोसा बन जाएंगे आप अगर मीडियम साइस के पत्ती लेंगे तो इसमें आपको 30 से 35 समोसा आरां से बन जाएंगे अब इसमें हम बच्छा हुआ सॉल्ल वियाट कर देता है हमको पूरा पानि खुश्क कर जाना है पूरा पानि सुख जाना चाहिए बिल्कुल ड्राई हो जाना चाहिए लिए तरफ शीचा करें वारना हमारे साहँ आप साफ्ट हो जाएंगे तलने के बाद कुलियर के रगा तो आप जो आप तो हम पानी नहीं रखना है बिल्कुल इसा फुश्ट कर दाना है द्राइच कर देना है तू टेबल स्पून धनिया आप अभी आज कर दे बाकी का हम अखेल में आज करेंगे इससे भी अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर ले मैं ऐसे पांच मिनद के लिए धक कर रख दूंगी बिल्कुल पानी खुश्क हो जाएंगा पर मैं आपको बता होती हूँ जब पानी खुश्क हो जाएंगा तो मैं ग्यास ओफ कर दूंगी और इससे ठंडा होने के लिए रख दूंगी फिर मैं आपको समसे बनाना रख दूंगी यह देखिए बिल्कुल ड्राय हो गया है मैंने फ्लेम ओफ कर दी और बकी का बचा हुआ भनिया भी दाल दिया और इस जाएंगी फिर में बनाना शुरू करते हैं अरा खी में बिल्कुल थंडा हो गया है यह मैंने पानी में एक चम मच मेंने मैदा दाल दिया था उसे घोल बना दिया उसका मैं स्वीच्स की पट्टिया यूज करने वाली हूँ समसे की अधिक्ट को बनाना कर बताती हुआ है इस तरीके से एक पट्टी ले ले इस पेर हम पानी लगा देंगे इस तरीके से देखे हमें इस तरीके से पॉक्टिक बनाना है कोन की कोन के जैसा हमें बस फोल्ड करना पहला है देखिए अधिर से बटाती हूँ इस तरीके से ट्राइंगल और यहां पर यहां पर यहां पर केत बन गया अगर आपको बढ़ा लग रहा है तो आप इस तरहीただ किसे अभजिस कर लिए अंब हें देखी बढ़ा लग रहा है तो मैंने अभजिस कर लिया देखी हमारा पॉकेट अब इसके अभर हम य woods गट- दालेगा आपमारा दीफार यहां पर और उसको आगे की तरफ फोल्ड कर दे यहां पर आप आपका बैटर लगा दीजिए इस तरीके से अब आगे हमें बंद करना है तो मैंने बैटर लगा दिया है और यह तो यह देखिए समोसे तयार है इसी तरह से मैं सारे समोसे बना दूंगी और हम इसे फ्रीज कर देंगे देखिए इस साइस के अलहमदलिल्ला 30 समोसे मेरे तयार हो गए है मैं इसे फ्रीज कर दूंगी अगर आपको मेरा वीडियो अच्छे लगा है तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें दूआ में याद रखें अल्ला हाफिज और केंगे करे और स्थया में प्लीज करे चाहिए ऑ्र